नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? Vegetarian food stand में आपका स्वागत है। तो जैसे कि अब सर्दियाँ शुरू हो चुकी है थोड़ी थोड़ी ठंड भी बढ़ गई है, गोभी बड़ी ही मस्त आ रही है अब, बढ़िया सी आ रही है, आने लग गई है गोभी, और अब सस्ती भी हो चुकी है काफ़ी। तो गोभी है तो और Gobhi ke Parathe ना हो तो ऐसे कैसे हो सकता है। और पराठे ऐसी चीज़ें खाने का मज़ा तो गर्मा गर्म सर्दियों में ही है। तो चलिए आज हम बनाते हैं Gobhi ke Parathe. देखिए मैंने क्या किया, गोभी ले ली है। आपको दो तीन जितने बनाने हैं तो आप उस हिसाब से बना सकते हैं। मैं दो ही बनाऊंगी, अपनी बेटी के लिए ही बनाऊंगी बस। तो इसको मैंने कस लिया है। ये फूल पहले से ही मैंने धो के रखा हुआ था, तो उसमें जितना चाहिए था मैंने उसको कस लिया। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ नमक। नमक हम इसलिए डालें, इसको थोड़ी देर रखेंगे क्योंकि इसमें गोभी में भी पानी होता है। अगर हम पानी इसका नहीं निकालेंगे ना तो हम परांठे जब बनाएंगे तो ये फट जाएंगे पराठे और पानी छोड़ेगा, चिप चिप किच किच सी लगेगी और मज़ा नहीं आएगा पराठे बनाने में। तो मैंने रख दिया साइड में। साथ में थोड़ा सा धनिया काट के रख लिया, हरी मिर्च अपने टेस्ट अकॉर्डिंग जैसा खाते हैं, और थोड़ा सा अदरक। अब आटे की तैयारी कर लेते हैं। जितना आटा गूँथना हो आपको ले लीजिए, एक कटोरी डेढ़ कटोरी जैसा आपको लगता है। जिस उसमें थोड़ा सा नमक और घी डाल के अच्छी तरह से मोयन ले लगा लेंगे हम हल्का सा। इससे पराठों का टेस्ट और बढ़ जाएगा और बड़े मज़ेदार बनेंगे पराठे। पंजाबियों में तो पराठे बस, उनसे कभी भी कह दो क्या खाओगे, आलू दे पराठे, गोभी दे पराठे, ये पराठे वो पराठे, और खाने में भी सचमुच में बड़े टेस्टी लगते हैं। तो मोयन लगा के इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं सॉफ्ट सा डो बना ले रही। देखिए मैंने डो भी बना लिया है। इतना हमारी गोभी ने ना, और डो को हम रख देंगे साइड में ताकि थोड़ा और सेट हो जाए, वो अच्छा हो जाए सॉफ्ट। इसमें से ना हम जितना पानी, देखिए पानी निकल रही है, देख रहे इसका हम पानी निचोड़ लेंगे। ये देखिए इसका हम पानी अच्छे से निचोड़ लेंगे। इससे ना पराठे फटेंगे नहीं, बड़े बढ़िया बनेंगे। तो ये देखिए मतलब ये जैसे देखिए इतना पानी है, अब आटे में आप इसको भरेंगे फीलिंग तो पानी तो छोड़ेगी ही वो, तो आटा भी चिप चिप होकर फट जाएगा, है ना। तो देखिए उसके बाद हम इसमें मिला देंगे धनिया, वो हरी मिर्च थी, अपने टेस्ट जैसा मिर्च खाते हैं आप, लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, और थोड़ा सा गरम मसाला और अदरक जो हमने कसा था वो भी, थोड़ी सी हल्के से कलर की देगी मिर्च है, और धनिया पाउडर थोड़ा सा, वो सब मैंने डाल दिया, उसको मिला दिया है। अब हम ना इसके लिए एक बढ़िया सा बनाएंगे मसाला। लेकिन उससे पहले ना देखिए मैंने तीन चार ये सोयाबीन की वड़ी होती है ना, मैंने इसको गर्म पानी में काफ़ी देर के लिए भिगो के रख दिया था और उसे अच्छे से निचोड़ के पानी का इसका निकाल के और उसे धो के अच्छी तरह से ले आई थी, एक दो पानी से निचोड़ के, और उसे भी मैं इसमें काट के बारीक बारीक डाल दूँगी। बच्चे वैसे तो नहीं खाते पर उन्हें किसी ना तरह से खिलाना ही पड़ेगा और हेल्दी भी हो जाएगा ये Parantha.
तो चलिए अब चलते हैं मसाला बनाने के लिए। मैंने रख दिया तवा गैस पे क्योंकि थोड़ा ही बनाना है मुझे। इसमें डाल दिया एक चम्मच भर के मैंने धनिया साबुत, छः सात काली मिर्च और आधा चम्मच जीरा। अब इसे हल्का सा भून के हमें कूट लेना है या आप पाउडर बना लीजिए, कैसा भी कर लीजिए। मैं थोड़ा दरदरा सा पीसूँगी इसे, कूटूँगी मतलब। जैसे गर्म हो जैसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और फिर हम इसका पाउडर बना लेंगे। और देखिए अब इस पाउडर को मैं डाल दूँगी इस गोभी के मिक्सचर में, इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। आप चाहे तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं और भी कुछ डालना चाहे डाल सकते हैं, अमचूर पाउडर भी थोड़ा सा डाल सकते हैं, पर मैं सिंपल बनाऊँगी, इससे बड़ा अच्छा टेस्ट आएगा, आपका मज़ा ही आ जाएगा। तो देखिए एक तो आप ऐसे बना सकते हैं, आटा लीजिए, उसकी लोई बनाइए और बीच में से उसकी कटोरी टाइप से थोड़ा सा करके, मतलब नीचे से तो मोटा होना चाहिए, किनारे थोड़े पतले, उसमें अच्छी सारी गोभी भर दीजिए और अंगूठे से ना गोभी को नीचे दबाते जाइए और ऊपर से बंद करते जाइए। और ये देखिए इस तरह से अब इसे हम बेल लें, थोड़ा सा आटा लगा लीजिए और इसे बेल लीजिए। देखिए बिल्कुल भी नहीं फटेगा ये Paratha, ये देखिए कहीं से भी गोभी नहीं निकलेगी बाहर। ये देखिए अब हम इसे डाल देंगे तवे पे और इसे अलट पलट के पहले मैं बिल्कुल ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करूँगी, मीडियम कर रखूँगी और इसे सेक लूँगी ताकि थोड़ा क्रिस्पी हो जाए ऊपर से। और दोनों तरफ से लगा के देसी घी हम इसको धीरे धीरे दबा दबा के सेक लीजिए। आप इस तरह से मैं चम्मच से प्रेस कर रही हूँ इसे, देखिए, ताकि थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए। ये देखिए इस तरह से इतना बढ़िया, देखिए ये मेरा बन के देखिए हो गया बढ़िया तैयार। अब देखिए हम ऐसे भी बना सकते हैं जैसे ही मैं ये बना रही हूँ। बहुत से होते हैं इनसे नहीं बनता ऐसे, तो किसी की फीलिंग निकल जाती है, किसी का कुछ। तो आप ना इस तरह से दो रोटियाँ बना लीजिए पतली पतली सी, ज़्यादा मोटी ठीक सी, और एक रोटी पे तो फैला दीजिए गोभी, अच्छी तरह से फैलाइएगा, और दूसरी रोटी इसके ऊपर आप ऐसे डाल दीजिए और इसको साइड से दबा दीजिए। बस ये लीजिए हमारा ये बन गया बढ़िया सा ये भी गोभी का Paratha. जो इस तरह से नहीं बना सकता वो इस तरह से ही बना सकता है। ये देखिए, ये देखिए अब हमने इसे भी रख दिया, डाल दिया तवे पे और हम इसको भी सेक लेंगे। फ्रेंड्स सब बहुत टेस्टी लगता है Paratha गोभी का। चाहे सर्दियों में तो कोई भी नाश्ते में ज़्यादातर पराठे ही बन जाते हैं, कभी गोभी के, कभी गाजर के, कभी मूली के, अब आलू के, अब तो बथुआ आ गया है, मेथी आ गई है, पनीर के, कितने ही तरह के पराठे हैं, है ना, सभी को पसंद आते हैं। तो उनमें से गोभी का Paratha भी है एक। ये देखिए मैंने ना इसको पहले हाथ से ऐसे घुमा घुमा के सेक लिया था, हल्का बिल्कुल मीडियम फ्लेम रखिएगा, क्रिस्पी हो जाएगा। और फिर घी लगा के इसे अच्छी तरह से ऐसे प्रेस कर करके आप सेक लीजिए। ये देखिए ये देखिए बन गया ना हमारा बढ़िया सा Paratha बन के, तो खाने में इतना मज़ेदार, ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी बनेगा ये। और आप इसे मक्खन घी के साथ खाएंगे तो बस और मज़ा आ जाएगा। ये देखिए मेरे हो गए पराठे तैयार। तो मैं क्या करूँ, मेरे पास ना सादा मक्खन है जो घर में होता है मक्खन वाइट वाला। आप इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए क्या कीजिए, इसमें जो धनिया बचा हुआ था और हरी मिर्च बची हुई थी ना, वो डाल दीजिए, उसको मिला दीजिए। आप इसे उस पर पराठे पे रख के खाइए, जब आप खाएंगे ना कहीं कहीं मिर्च आएगी तो मज़ा ही आ जाएगा। ये देखिए, ये देखिए मैंने ये भी कर लिया। अब इसे आप इस तरह से, है ना बढ़िया, ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है अंदर से और बाहर से क्रिस्पी। तो देखिए इस पर आप ऐसे पराठों पे ऐसे मक्खन रख दीजिए, मज़ा ही आ जाएगा। पिघल के गरम गरम पे ये सारे में फैल जाएंगे। इसके साथ मैंने बनाया बथुए का रायता और आम का अचार। अचार आप कोई भी ले सकते हैं, मिर्च का तीखा खाना पसंद करते हैं, गाजर का, मूली का, सब बढ़िया लगेगा। तो आप भी ज़रूर बनाते होंगे फ्रेंड्स। तो आप बताइए आप किस तरह से बनाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब।